Hello guys, welcome in my YouTube channel. आज हम Tally Prime की सीरीज में परचेज से रिलेटेड कुछ वर्क करेंगे, डिस्कशन करेंगे, ऑर्डर से रिलेटेड वर्क करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं। तो टैली की सीरीज में हम आज जानेंगे कि परचेज या आर्डर प्रोसेसिंग क्या होती है, टैली में आर्डर प्रोसेसिंग किसे कहते हैं, इसकी कब जरूरत पड़ती है। आप इसको इस तरीके से भी कह सकते हैं कि टैली में आर्डर प्रोसेसिंग क्या है या फिर परचेज आर्डर प्रोसेसिंग क्या कहलाती है, कैसे यूज करते हैं, what is purchase order in Tally, what is sales order in Tally या सेल्स आर्डर प्रोसेसिंग क्या होती है। इसके अलावा हम समझेंगे इसमें कि आर्डर प्रोसेसिंग को एक्टिवेट किस तरीके से किया जाता है, ऐसी कौन सी जगह है, ऐसा कौन सा प्लेस है जहां पर इसको हम अनेबल करते हैं ताकि ये हमारे टैली में फीचर्स एक्टिवेट हो जाएं और प्रॉपरली दिखाई देने लग जाएं। तो देखिए ये कुछ हाइड होते हैं जिनको हमें एक्टिवेट करना होता है। इससे पहले हमें थोड़ा सा समझना होगा कि एक्चुअल में परचेज ऑर्डर होता क्या है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि परचेज ऑर्डर होता क्या है। तो परचेज आर्डर प्रोसेसिंग वह प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत हम माल सप्लाई करने वाले व्यक्ति, कंपनी या फर्म को माल सप्लाई का लिखित में ऑर्डर देते हैं कि उससे क्या-क्या सामान की सप्लाई करनी है। परचेज ऑर्डर में माल की सूची, मात्रा और रेट, ठीक है, का लिखित में दर्ज किया जाता है, यानी आप रिटर्न में लेते हो ये सारी की सारी चीजें। तो ये होता है हमारा परचेज। अब जरा थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं और डिस्कस करते हैं सेल्स के ऊपर, फिर टैली में प्रैक्टिकल करेंगे। तो सेल्स आर्डर प्रोसेसिंग वह प्रक्रिया है जिसमें हम कस्टमर से बिक्री के उद्देश्य से लिखित में ऑर्डर प्राप्त करते हैं। सेल्स ऑर्डर में माल की सूची, उसकी मात्रा और उसकी रेट लिखित में दर्ज की जाती है। यानी आप कस्टमर से पूरा पूरा लिखित में ऑर्डर ले लेते हो जिसमें उसकी यूनिट लिखी होगी, क्वांटिटी लिखी होगी और पर हेड प्राइस लिखा होगा, टोटल प्राइस लिखा होगा। तो ये सारा का सारा आपका सेल्स ऑर्डर में आता है। तो चलिए अब टैली में इसको हम किस तरीके से करते हैं, क्या प्रोसेस है, इसको देखते हैं। तो टैली ओपन करते हैं। चलिए, तो ये हमारी टैली की वेलकम स्क्रीन है। हम इसको मुख्य द्वार भी बोलते हैं और हम इसको गेटवे ऑफ टैली के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि ये कंपनी मैंने अपने ही चैनल के नाम से बनाई हुई है।
Computer learning with Rkji. इसमें मैंने कुछ स्टॉक्स बनाए हुए हैं, कुछ लेजर्स बनाए हुए हैं। चलिए देख लेते हैं। हाँ तो आप लेजर की जब बात करें तो अल्टर में आके आप देख सकते हैं कि मैंने कस्टमर, परचेज, सेल, सप्लायर का लेजर पहले से बनाया हुआ है। वहीं अगर आप स्टॉक की बात करें तो स्टॉक आइटम्स में मैंने दो स्टॉक बनाए हुए हैं, डेस्कटॉप और लैपटॉप। तो चलिए अब देखते हैं कि हम परचेज ऑर्डर किस तरीके से लेते हैं, क्या प्रोसेस है परचेज ऑर्डर लेने का। सबसे पहले आप क्रिएट के अंदर ही आएँगे। क्रिएट के ऑप्शन को आपने क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर वाउचर टाइप पर चले जाएँ। तो वाउचर टाइप को जैसे आप सिलेक्ट करेंगे, वाउचर टाइप, ठीक है, वाउचर टाइप आ रहा है, आपने एंटर किया तो यहाँ पर जो भी आपके सामने आएगा वो क्रिएट करने के लिए आएगा कि आप न्यू क्रिएट कर सकते हैं। बट क्योंकि मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ कि टैली के अंदर ये इनबिल्ड है, बने हुए हैं, बट हाइड है, तो आपको कहाँ ढूंढना पड़ेगा, फिर आपको आना पड़ेगा अल्टर्स के अंदर, ठीक है। तो अल्टर में आप आएँगे, आप यहाँ पर आ जाएँ वाउचर टाइप में, एंटर करें, ठीक है। वाउचर टाइप में अल्टर में एंटर करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपको परचेज ऑर्डर बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए ये रहा परचेज ऑर्डर आपके सामने डिनोट हो रखा है, येलो लाइन से मैंने डिनोट किया हुआ है। ये हाइड है, इसको आपको एक्टिवेट करना है, तो आपने जस्ट एंटर किया, इसको एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद आपने परचेज ऑर्डर किया, देन देखिए परचेज ऑर्डर में आ रहा है और जो आपको एक्टिवेट करने के लिए बोला गया है टैली प्राइम के अंदर कि आप कैसे एक्टिवेट करेंगे, तो देखिए यहाँ पर आपको एक्टिवेशन का ऑप्शन दिया गया है। ये चीज ध्यान रखना, पुराने वाले टैली में इस टाइप का नहीं था, तो यहाँ पर उसमें F11 करके दिया जाता था, यहाँ भी कर सकते हैं, बट जो मेन फीचर है वो इस तरीके से आपने करना है। तो एक्टिवेट दिस वाउचर आपको यहाँ पर यस करना है, तो फिलहाल मैं यस कर देता हूँ उसको। मैंने यस किया और एंटर करते हुए इस विंडो को सेव कर सकते हैं। आप चाहें तो कंट्रोल ए कर कर भी आ, इस विंडो को सेव कर सकते हैं। इसी तरीके से हम सेल्स ऑर्डर को भी यस कर लेते हैं। सेल्स ऑर्डर पर आते हैं और देखिए यहाँ पर वही सेम पोजीशन है, एक्टिवेट दिस वाउचर टाइप, इसको भी यस करें आप और एंटर करते हुए इसको भी कंट्रोल ए से या फिर एंटर करते हुए इस विंडो को सेव करते हैं। तो फिलहाल मैं कंट्रोल ए को यूज कर रहा हूँ और मैंने ये एक्टिवेट कर लिया। एक्टिवेट करने के बाद आप अगेन अपनी गेटवे ऑफ टैली वाली स्क्रीन पर आ जाएँ। स्क्रीन पर आने के बाद आपने जो आना है वो आना है आपने नीचे की तरफ वाउचर पर, ठीक है, जो कि ट्रांजेक्शन के अंदर दिखाई देता है आपको। तो आपने वाउचर को सिलेक्ट करना है, एंटर करना है। अभी देखिए आप अगर देखेंगे तो स्क्रीन पर आपको वाउचर जो दिखाई देगा, जो लास्ट वाउचर आपने यूज किया होगा वो दिखाई देगा। तो मैंने लास्ट वाउचर पेमेंट यूज किया था इसलिए पेमेंट दिखाई दे रहा है। अब मुझे अपने परचेज ऑर्डर वाले वाउचर पर आना है, तो उसके लिए आपके पास यहाँ पर एक ऑप्शन है अदर वाउचर। आप इसकी शॉर्टकट की भी यूज कर सकते हैं, जो कि शॉर्टकट की है F10।
ठीक है, या तो आप F10 प्रेस कीजिए या फिर आप माउस से क्लिक कर सकते हैं इस पोजीशन पे। तो जस्ट मैंने क्लिक किया, क्लिक करते ही आप देखेंगे कि आपको नीचे की तरफ यहाँ पर purchase order control plus F nine आपकी शॉर्टकट की है जो परचेज ऑर्डर को डिनोट कर सकती है, बस आपने एंटर करना है। देखिए पुराना जो टैली ईआरपी 9 था उसमें शॉर्टकट की डिफरेंट थी, अब थोड़ी सी डिफरेंट हो गई है। तो मैं यहाँ पर जस्ट एंटर कर रहा हूँ और एंटर करते ही आपने जैसे ही एंटर किया आप देख सकते हैं कि आपके सामने परचेज ऑर्डर का वाउचर आ चुका है। इसको कैसे देखेंगे तो आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं परचेज ऑर्डर लिखा हुआ आ रहा है। इसके बाद यहाँ पर दो चीजें डिनोट होती हैं कि पहले तो आपको पार्टी का नाम देना होता है, आप चाहें तो यहाँ पर कैश डाल सकते हैं, आप चाहें तो पार्टी अगर आपको कस्टमर का नाम पता है तो आप कस्टमर का नाम डाल सकते हैं। दूसरी पोजीशन पे सिर्फ आपको परचेज डालना होता है, आ, तो परचेज का लेजर आप पहले से बना के रखें। तीसरी जो पोजीशन आती है कि आपको ऑर्डर नंबर देना होता है, तो ऑर्डर नंबर के लिए आपके पास यहाँ पर एक पोजीशन है जहाँ पर आपको ऑर्डर नंबर डिनोट करना होता है उस, और साथ में डेट, किस डेट को ये ऑर्डर आया है वो भी आप डिनोट कर लें। तो चलिए मैं तो ये सारी चीजें कर लेता हूँ। तो वन बाय वन आप देखते रहिए स्क्रीन पे कि किस तरीके से मैं कर रहा हूँ। तो मैं पार्टी नेम लेता हूँ और मेरे पास पार्टी नेम है सप्लायर, मैंने किसी का नाम डिनोट नहीं किया, सिंपल सप्लायर डाला। यहाँ पर उसका जो पेमेंट मोड होगा वो किस तरीके का होगा, डिलीवरी किस तरीके से जाएगी, वो सारी चीजें आपने फिल करनी है। फिलहाल मैं यहाँ पर ब्लैंक ही छोड़ रहा हूँ और यहाँ पर सप्लायर लिख के उसकी स्टेट को डिनोट जरूर करूँगा मैं कि ये माल कहाँ पर जाएगा। ऑर्डर नंबर मैंने अभी वन ही रखा है, यहाँ पर परचेज डाल दिया। देन डेस्कटॉप, डेस्कटॉप में देखिए यहाँ पर आपको 1 अप्रैल 2021 दिख रहा है क्योंकि मैंने डेट वही डिनोट की हुई है। आप क्वांटिटी डाल दें, सपोज मैं 10 क्वांटिटी डाल रहा हूँ और ये 2500 के रेट से मैं परचेज कर रहा हूँ, तो टोटल आ चुका है पच्चीस हजार रुपये, एंटर किया। दूसरा है मेरा लैपटॉप, अगेन लैपटॉप को किया, इसके 5 लैपटॉप्स आ रहे हैं और ये मेरे पास साढ़े सात हजार के रेट से आ रहे हैं। एंटर किया, एंटर करते हुए तो देखिए ये मेरा ऑर्डर बन चुका है। एंटर किया मैंने, इसको एंटर करते हुए मैं इस विंडो को सेव कर देता हूँ। तो जस्ट एंटर किया, आप नरेशन देना चाहते हैं, आप डिस्काउंट लगाना चाहते हैं, सारी चीजें लगा सकते हैं। आप जस्ट एंटर करेंगे, देन यस, तो ये आपका परचेज ऑर्डर कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसी तरीके से हम सेल्स ऑर्डर को भी बना सकते हैं। फिलहाल आ, मैंने परचेज ऑर्डर को परचेज में कैसे कन्वर्ट करते हैं इसके लिए अलग से एक वीडियो बना रखी है, आप वो देख सकते हैं। सेल्स ऑर्डर को सेल्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो एक और वीडियो बना रखी है, वो आप देख सकते हैं। अभी जो मैं बात कर रहा हूं, जिसके पर्पज से मैं ये वीडियो बना रहा हूं, अभी है सिंपल कि परचेज ऑर्डर कैसे लेते हैं और सेल्स ऑर्डर कैसे लेते हैं। तो आपके सामने जो स्क्रीन आ रही है वो परचेज ऑर्डर की है। अब इसको हमको कन्वर्ट करना है सेल्स ऑर्डर में, यानी सेल्स ऑर्डर अब हमें लेना है। तो सेल्स ऑर्डर के लिए अगेन जो कि मैंने आपको बता रखी है कि आप F10 की प्रेस करें, ताकि आप मोर वाउचर्स पर जा सकें, या फिर आप माउस की हेल्प से, ये आपका अदर वाउचर्स हैं, इसको क्लिक करें। तो क्लिक करते ही देखिए सेल्स ऑर्डर की जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल प्लस एफ एट है, तो कंट्रोल प्लस एफ एट को क्लिक करें। अब आपने सेल ऑर्डर पर बात करनी है, तो सेम है, सेल ऑर्डर आपने क्लिक किया, यहाँ पर पार्टी का नाम, आप चाहें तो कैश डिनोट कर सकते हैं अगर कैश में ट्रांजेक्शन हो रही है। अगर आपको लगता है कि कैश में नहीं है, कस्टमर का नाम आपके पास अवेलेबल है, तो कस्टमर का नाम डाल दें और यहाँ पर वो डिटेल्स फिल कर दें सारी की सारी, कस्टमर किस स्टेट से है वो सारी चीजें डालें। देन सेल्स, और सेल्स में आपको डालना है, जैसे कि देखिए यहाँ पर अभी हमने सिर्फ ऑर्डर लिया है और ऑर्डर को अभी कन्वर्ट नहीं किया, तो देखिए ये ऑर्डर आ गया हमारा। तो अभी आप डेस्कटॉप ले रहे हैं और डेस्कटॉप के लिए आप सपोज आपके पास ऑर्डर आया है टू का, टू पीसेस, रेट आपको दिए गए हैं नाइन थाउजेंड के रेट से आपने सेल आउट कर रहे हैं तो एटीन थाउजेंड। इसी तरीके से लैपटॉप की बात करें तो लैपटॉप का ऑर्डर आया है आपके पास आ, चार का, फोर पीसेस, और इसका जो रेट आपने डिनोट किया है वो टेन थाउजेंड। एंटर किया, एंटर, तो एंटर करते हुए आप इस विंडो को सेव कर सकते हैं। नरेशन देना है दे सकते हैं, एंटर करके जस्ट आपने विंडो सेव करनी है। इसको चेक करने का तरीका क्या है कि आप सिंपल वे में जाएं और डे बुक पर जाएं, एंटर करें, तो यहाँ पर आप सेल्स ऑर्डर और परचेज ऑर्डर को दोनों को देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने सेल्स ऑर्डर और परचेज ऑर्डर को चेक कर सकते हैं कि भैया क्या क्या ऑर्डर है हमारे पास, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि परचेज ऑर्डर को कन्वर्ट कैसे करते हैं परचेज में और सेल्स ऑर्डर को कैसे कन्वर्ट करते हैं सेल्स में, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए और न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको जो भी मैं न्यू वीडियो बनाता रहता हूँ वो आपको टाइमली मिलती रहे। तो थैंक यू फ्रेंड्स।